हैलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital Gulab Guru चैनल पर। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि सरकार की तरफ से 27 तारीख को जो है pm kisan का पैसा काफ़ी सारे किसान लोगों को भेजा गया था। उनकी एक सरकार की तरफ से लिस्ट भी बनाई गई है। अगर आपको पैसे मिले हैं या फिर आपको पैसे नहीं मिले हैं तो आप कैसे पता करोगे कि आपको पैसे मिले हैं या फिर नहीं मिले हैं। अगर इस लिस्ट में, ये जो लिस्ट इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं, अगर इस लिस्ट में आपका नाम आता है तो आपको पैसे ज़रूर मिले होंगे। बस आपको क्या करना है कि इस वीडियो को पूरा देखना है और जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ इस तरीके से आपको अपने गांव की लिस्ट निकालनी है और उसमें अपना नाम चेक करना है। अगर आपका लिस्ट में नाम आता है तो आपको pm kisan का पैसा ज़रूर भेजा गया है और अगर पैसा नहीं भेजा गया है तो इस लिस्ट में आपका नाम नहीं होगा। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं कि आपको जो है pm kisan की लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक करना है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Digital Gulab Guru चैनल। इसके लिए सबसे पहले तो आपको जो है गूगल ओपन कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन में। गूगल ओपन करने के बाद आपको इसके अंदर लिखना है pm kisan. जैसे ही आप pm kisan लिख करके सर्च करेंगे तो आपके सामने जो है pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट मिलेगी। आपको जो है इसी वेबसाइट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद जो है जैसे ही आप इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो आप pm kisan के पोर्टल पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और आपको जो है इस पोर्टल पर नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बेनिफिशरी लिस्ट का। तो सबसे पहले हम बेनिफिशरी लिस्ट देखेंगे, इसके बाद जो है हम बेनिफिशरी स्टेटस देखेंगे। अगर आपका नाम बेनिफिशरी लिस्ट में आता है तो आपके पैसे ज़रूर आए होंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमको जो है बेनिफिशरी लिस्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। सारे के सारे स्टेट इसके अंदर दिए गए हैं, आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। तो ये वेबसाइट लोड लेने देते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट जो है सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो है जैसे ही आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करोगे तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी जो है सब डिस्ट्रिक्ट होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। यहाँ से आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो है आपको अपना ब्लॉक यहाँ पर क्लिक करके ब्लॉक अपना जो है सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो है आपको अपना यहाँ पर जो है विलेज सेलेक्ट करना है। जो भी आपका गाँव है वो अपना गाँव यहाँ पर जो है आप क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जो है आपको गेट रिपोर्ट पर क्लिक करना है। तो थोड़ा सा लोड लेने के बाद लिस्ट हमारे सामने जो है खुल चुकी है। अभी के टाइम में आप थोड़ा सा नीचे की साइड में आओगे तो फार्मर नेम में आपके गांव में जितने भी लोगों को pm kisan का पैसा मिलता है उन सभी के नाम जो है दिखाई दे रहे हैं। आप ये देख सकते हो सभी का नाम दिखाई दे रहा है। ये लिस्ट काफ़ी बड़ी होती है। आपके गांव में जितने लोगों को पैसा मिलेगा उतने लोगों की लिस्ट यहाँ पर होगी। और ये लिस्ट में देख सकते हो एक लिस्ट में 50 लोगों का नाम है। इसी तरीके से मेरे गांव में चार लिस्ट है, तो चार यहाँ पर जो है ओपन करके मैं देखूंगा कि इसमें मेरा कहाँ पर नाम है। इसी तरीके से आपके भी गांव की लिस्ट आ जाएगी, आपको जो है उसमें अपना नाम चेक कर लेना है। नाम को चेक करने के बाद आपको जो है बैक क्लिक करना है बैक पे, और आपको जो है दोबारा से इस पोर्टल पर आ जाना है। अगर आपका उस लिस्ट में नाम है तो अब आपको पैसे मिले होंगे और इसको कंफर्म करने के लिए कि आपको पैसे मिले हैं कि नहीं, इस कंडीशन में बेनिफिशरी स्टेटस आपको एक बार चेक कर लेना है। तो हम यहाँ पर बेनिफिशरी स्टेटस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पर स्टेटस चेक करने के लिए दो ऑप्शन मिलेगा, पहला तो है मोबाइल नंबर, दूसरा है रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और ये कैप्चा इसके अंदर डाल करके गेट डेटा पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है स्टेटस दिखाई देगा। मान लीजिए अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है तो आपको यहाँ पर नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करना है। आपको अपना मोबाइल नंबर डाल करके रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हो, अब बहुत ही आसान है। तो चलिए हम यहाँ पर जो है आपको स्टेटस भी चेक करके दिखाते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद, कैप्चा भरने के बाद गेट डेटा पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट डेटा पर क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट थोड़ा सा लोड लेगी। इसके बाद जो है आपका स्टेटस दिखाई देगा। देखिए बेनिफिशियरी स्टेटस लिखा हुआ आ गया है और जिसका भी हमने स्टेटस चेक किया है उसका नाम भी आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने कुछ चीज़ों को ब्लर कर दिया है सिक्योरिटी के लिए, तो यहाँ पर आपको जो है सबसे नीचे की साइड में आ जाना है। अगर आपके स्टेटस में जो है कुछ इस तरीके का शो हो रहा है पेमेंट प्रोसीड, तो इतना समझ लीजिए कि आपका पैसा जो है रिलीज हो चुका है, यानी आपका पैसा भेज दिया गया है। तो इस तरीके से आप जो है pm kisan पोर्टल पर आकर के अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका पैसा आपके खाते में भेजा गया है कि नहीं। उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।